हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं उषा सैनी। और दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे बताएं भी कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। और दोस्तों, मैं आज आपको क्रोशिया चलाना सिखाऊंगी, बताऊंगी कैसे चलाते हैं, क्योंकि मैंने अपने चैनल में काफ़ी सारी वीडियो डाली है क्रोशिया से बने हुए जैकेट हैं, मफलर हैं और कितनी चीज़ें मैंने क्रोशिया की अपने चैनल में डाली हैं। तो मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे कई बार बोला कि आप क्रोशिया चलाना सिखाएं शुरू से, कैसे हम क्रोशिया सीख सकते हैं। और काफ़ी पसंद आती हैं उनको मेरी बनाई हुई चीज़ें जो मैं अब अपने चैनल में डाली हैं। और काफ़ी कमेंट भी मेरे को आए हैं क्रोशिया चलाने का तरीका बताने का। और मेरा क्या तरीका है मैं आपको शेयर करूंगी। और काफ़ी चीज़ें बना सकते हैं हम। ये वाला पर्स जो मैंने डाल डाला था अपने चैनल में, तो इसमें भी कई काफ़ी पसंद आया लोगों को। और क्या तरीका है, कैसे मैंने बनाया, ये एंकर के धागे से मैंने बनाया हुआ है। ये इस तरह की लच्छियाँ आती हैं, एक लच्छी में एक टिक्की बन जाती है ये पूरी। तो हम मैचिंग करके भी बना सकते हैं और एक कलर की भी बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने इस तरह से ये बनाया हुआ है और एक पर्स ये बनाया हुआ है। कुछ भी आइटम हम तैयार कर सकते हैं इसमें किसी भी तरह का। और इसमें इससे हम अपने जो टॉप वगैरह या सूट गले के किनारी बना सकते हैं, बाजू में कर सकते हैं। बहुत सी चीज़ें मैं धीरे धीरे अपने चैनल में लेके आऊँगी। और ये हम धागे और ऊन से दोनों से इस क्रोशे की चीज़ें बना सकती हैं, कुछ भी जो हमें पसंद आए। सर्दियों की चीज़ें हम ऊन से बना सकते हैं और गर्मियों की जैकेट वगैरह भी बना सकते हैं हम। आपने देखा होगा क्राफ्ट बाज़ार वगैरह में मिलती हैं चीज़ें धागे की बनी हुई और बहुत सुंदर लगती हैं दोस्तों। और घर में हम उनको बहुत ही कम खर्च में बना सकते हैं। और ये धागे और ऊन से दोनों से बना सकते हैं और सीख भी सकते हैं। ये ये वाले क्रोशिया आते हैं। ये वाला क्रोशिया जो आप देख रहे हैं ये ऊन का क्रोशिया है और इसमें भी कम और ज़्यादा नंबर के आते हैं। ये दस नंबर का है और ये बारह नंबर का है। वो ऊन के ऊपर डिपेंड करता है कि हमें कितनी मोटी ऊन में क्रोशिया लगाना है। जैसे सिलाई से हम बनाते हैं वैसे ही क्रोशिया में भी हमें ऊन और क्रोशिया का देखना होता है। अभी तो सीखना है तो मैं ये आपको दस नंबर से सिखा दूंगी इससे। और ये है क्रोशिया धागे वाले, ये वाले धागे के आते हैं, इसमें भी कम ज़्यादा नंबर के आते हैं, ग्यारह बारह दस, जितने नंबर का आप बना सकते हैं। वो भी हमें धागे पे देखना होता है। अब ये वाला धागा है तो ये पतला धागा है और ये वाला जो धागा आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा चार पांच लेयर का आता है तो इसमें थोड़ा सा मोटा क्रोशिया भी चल जाता है। तो ये देखिए, डिज़ाइन बनाने तो मैं आपको बाद में धीरे धीरे बताऊंगी। पहले आज मैं ये क्रोशिया चलाने का तरीका बताऊंगी, सिखाने का, कि कैसे हम शुरुआत करते हैं क्रोशिया चलाने की और कैसे हम सीख सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने दस दस नंबर का क्रोशिया लिया है और इसको शुरुआत कैसे करेंगे, हम सीखेंगे कैसे। ये देखिए, एक गांठ लगा लेंगे और बिल्कुल सिंपल तरीके से बताऊंगी मैं दोस्तों, हिंदी में बिल्कुल। ये देखिए, गांठ लगा लेंगे हम ऐसे, किसी भी तरीके से हम गांठ लगा सकते हैं, जैसे आपको सही लगे आप ऐसे लगा लो, चाहे ये ऐसे ऐसे भी लगा सकते हैं, ऐसे करके ऐसे लगा लो और ऐसे भी लगा सकते हैं, जैसे आपको आसानी लगे अपने हिसाब से गांठ लगानी है और एक फंदा इसमें डालना है क्रोशिए में। और सीधे हाथ से हमें क्रोशिया पकड़ना है। क्रोशिया पकड़ने का सबका तरीका अलग अलग होता है, सिलाई बनाने का भी तरीका अलग हो, जैसे आपको आसानी लगे। मैं इस तरह से क्रोशिया पकड़ती हूँ। ये जो हिस्सा है, ये दबा हुआ जो हिस्सा होता है, इस पे हमें अंगूठा रखना होता है यहाँ, और इस उल्टे हाथ की पहली उंगली पे हमें ऊन या धागा जो भी बनाएंगे वो लपेटना होगा। और ये देखिए, इस तरीके से ज़्यादा इसमें हमें गैप नहीं रखना, इतना ज़्यादा गैप नहीं लेना, ये थोड़ा ही गैप हम रखेंगे, ये यहाँ से और यहाँ तक का, ये देखिए इतना गैप रखेंगे। और इस क्रोशिए से हमें ऐसे धागा लेंगे और इस फंदे में से निकाल देंगे ऐसे। ये देखिए, इसे हमें चैन बनानी होती है, चेन बोलते हैं हम इनको। जब हम क्रोशिया चलाना सीख का कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं क्रोशिए का, तो शुरुआत हमें इसी फंदे से करनी होती है। एक फंदा ये जो मैंने डाला था इसमें, इसी फंदे से हमें शुरुआत करनी होती है किसी भी चीज़ की। हम कुछ भी अगर बनाएंगे तो यही फंदा हमें डालना होगा इस क्रोशिए में। और इस फंदे से हमें इस तरीके से चैन डालेंगे। ये देखिए, एक इसमें लपेट करेंगे, हम तो इसको लपेटा बोलते हैं, लपेट करना। ऐसे इसमें लपेट करेंगे और ये ऐसे निकाल लेंगे। क्रोशिया ये जो इसमें बना हुआ है क्रोशिए की, ये जो आप चोंच सी देख रहे हैं, ये इसमें इसमें आप ऐसे धागा लपेटेंगे और ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए, और जैसे जैसे ऊन छोटी होती जाएगी, उंगली पे से हम इसमें से ये इसका एक लपेट कम करते जाएंगे, ऐसे उतारते जाएंगे। और अगर आपको ढीला लगे तो इसको ज़्यादा लपेट लो। ये देखिए, इस तरह से हमें इसकी चेन बनानी है और चेन बनाने की ही प्रैक्टिस करनी होती है एक दिन हमें। जो बिल्कुल एकदम शुरुआत ही करते हैं सीखने की, उनको पहले इस चेन बनाने की प्रैक्टिस करनी होती है। ऐसे ऐसे जब ये चेन अच्छी तरह से हमारी हमें बनानी आ जाएगी, उसके बाद हमें कोई डिज़ाइन शुरू करना होता है। ये देखिए, ऐसे। एक बार और दिखा देती हूँ मैं। ये देखिए, इसमें एक धागा लिया और ऐसे हमें चेन बनानी है इसकी। सबसे पहले हमें ये चेन ही बनानी है। चेन बनाने की प्रैक्टिस हमारी हो जाएगी तभी हमें कोई डिज़ाइन आएगा। और ये तो सीखने के हिसाब से मैं इतनी बड़ी चेन ले लूँगी। दस चेन है ये, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह ग्यारह चेन है ये। और ये जो चेन है, इनका हमें थोड़ा सा ये ध्यान रखना होता है, जब हम सीखते हैं तो या तो हमारी बहुत ज़्यादा लूज हो जाती हैं या बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती हैं। इसकी प्रैक्टिस हमें इसलिए करनी होती है कि हमारी एक जैसी आए। जब हम नया नया सीखते हैं तो हमारी ये बहुत टाइट भी हो जाती है या हमारी ज़्यादा ढीली रह जाती है। तो थोड़ी सी हमें अच्छे से इस चीज़ की प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए एक दिन। ये देखिए, आज मैं आपको ये बताऊँगी कि क्रोशिया चलाने का ये शुरुआत ऐसे करनी होती है। और अगली जो वीडियो होगी उसमें मैं फिर क्रोशिया से सिंगल और डबल और ट्रिपल जो क्रोशिया बनाते हैं हम जिसको सिंगल क्रोशिया और डबल क्रोशिया बोलते हैं या ट्रिपल भी, कितनी भी उसमें बना सकते हैं हम, जैसे लपेटा लेके ऐसे और डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। ये मैं कल बताऊंगी। आज की मेरी यही वीडियो थी और मेरा तरीका कैसा लगा दोस्तों सिखाने का, बताने का, अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट में मुझे लिखकर ज़रूर बताना। और फिर कल की वीडियो में मैं इसमें डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। और आज की थी मेरी यही वीडियो।